हेलो एवरीवन, वंस अगेन आपका स्वागत है यूबॉर्न एकेडमी में। जैसा कि हम पहले बता चुके हैं कि हम इस चैनल में कक्षा छः से कक्षा दस तक की साइंस को पूरी तरह डिकोड करेंगे। Class 10th के अंतर्गत साइंस का थर्ड चैप्टर चल रहा है जिसका नाम है Metals and Non-Metals, धातु और अधातु। इससे पहले इस चैप्टर की हम थर्टीन वीडियो देख चुके हैं जिसमें हमने एनसीईआरटी का जो नोट्स वाला पोर्शन है उसको कवर कर लिया है। आज के इस वीडियो में हम एनसीईआरटी में दिए गए जो इंटेक्स्ट क्वेश्चन है उनको डिस्कस करेंगे और उसके बाद नेक्स्ट जो वीडियो आएगा उसमें हम एनसीईआरटी की एक्सरसाइज जो दी गई है उसको डिस्कस करेंगे। जिसने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको पूरे वीडियो मिलते रहें। चलिए शुरू करते हैं metals and non metals part 14, NCERT page number 4। तो एनसीईआरटी में पेज नंबर 4 में जो दिए गए क्वेश्चन आंसर हैं उनको डिस्कस कर रहे हैं। Give an example of a metal which, ठीक है, आपको उस धातु का उदाहरण देना है जो निम्न जो आपको कंडीशंस हैं 1 2 3, ठीक है, तो ये क्या है डिफरेंट स्टेटमेंट आपको दिए गए हैं, तो इन कंडीशन को जो फुलफिल कर रहा है तो उस मेटल एटम का आपको नाम देना है। पहला, is a liquid at room temperature, कौन सा धातु है जो रूम टेम्परेचर पर लिक्विड स्टेट में रहता है, दैट इज मरकरी, ठीक है। मरकरी का सिंबल क्या था, एच जी, पारा, ठीक है, पारा दिया पारा, तो मरकरी है जो रूम टेम्परेचर पे क्या रहता है, लिक्विड स्टेट में रहता है। Can be easily cut with a knife, कौन सा ऐसा मेटल एटम है जिसको हम आसानी से चाकू से काट सकते हैं, तो जो सॉफ्ट मेटल एटम होगा तो अल्कली मेटल यानी फर्स्ट ग्रुप एस वन की जो ग्रुप एस वन समूह के जो मेटल एटम होते हैं वो क्या होता है अपने आप में सॉफ्ट होते हैं, तो सोडियम इसका क्या है करेक्ट आंसर है। Is the best conductor of heat, ठीक है, विद्युत का सबसे अच्छा कंडक्टर कौन माना जाता है, सिल्वर। सिल्वर का सिंबल क्या होता है, एजी। सोडियम का सिंबल क्या होता है, एन ए। मरकरी का सिंबल क्या होता है, H G. Is a poor conductor of heat, ठीक है, जो हीट है उष्मा है उसका पुअर कंडक्टर है, तो इसका आंसर क्या है, पीबी, लेड। तो ये क्या हमारे पास आंसर थे। लिक्विड रूम टेम्परेचर पर लिक्विड रहेगा तो मरकरी, ना आसानी से हम चाकू से काट सकते हैं सोडियम को, ठीक है, बेस्ट कंडक्टर कौन था, सिल्वर, और पुअर कंडक्टर कौन सा हो गया, lead. Question number 2, explain the meaning of malleable and ductile. Malleable substances that can be beaten into thin sheets are called malleable. For example most of the metals are malleable, ठीक है, यानी वो धातु या वो पदार्थ, ठीक है, सब्सटेंस को लेके हम, तो वो पदार्थ जो आसानी से हम उसको अगर पीटते हैं तो पीटने के बाद एक सीट के रूप में तैयार किया जाता है या सीट के रूप में उसको ढाला जा सकता है, तो उसे क्या होता है, मेलेबल प्रॉपर्टीज कहा जाता है मेटल की, ठीक है। तो क्या हमारे पास जैसे एल्यूमिनियम है, एल्यूमिनियम की चादर बनाई जाती है, ठीक है, या अन्य कोई आयरन को भी बीट कर सकते हैं लेकिन उतना ज़्यादा नहीं, ठीक है। तो या फिर हमारे पास क्या हुआ, जैसे गोल्ड है, गोल्ड की बहुत ज़्यादा फॉइल बनाई जाती है, बहुत थिन फॉइल बनाई जाती है, सिल्वर फॉइल, सिल्वर की हो गया, ठीक है, या फिर अन्य कोई हो गया, तो मेटल एटम जिनको हम आसानी से क्या करेंगे शीट के रूप में ढाल सकते हैं, तो उसे मेलेबल बोलते हैं। डक्टाइल क्या हो जाएगा, Substances that can be drawn into thin wires are called ductile. For example, most of the metals are ductile. ठीक है, तो ऐसा गुण पदार्थ का जो क्या होगा, एक लंबी तार के रूप में क्या कर सकते हैं हम उसको बांट सकते हैं या ढाल सकते हैं। ठीक है, तो उसे क्या बोलेंगे हम, डक्टाइल नेचर। तो मेलेबल सीट के रूप में हम जिसको ढाल सकते हैं और डक्टाइल जिसको हम किसमें एक थिन वायर के रूप में क्या कर सकते हैं, ढाल सकते हैं। तो ये क्या बन जाएगा हमारे पास, आंसर बन जाएगा। NCERT page number 10, why sodium kept immersed in kerosene oil. ठीक है, केरोसिन ऑयल में जो सोडियम धातु है उसको डुबो के क्यों रखा जाता है, तो ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। Sodium and potassium are very reactive metal and combine exclusively, exclusively with air as well as water. ठीक है, तो हमारे पास क्या है, जो सोडियम मेटल एटम है Na और जो पोटेशियम है के, तो ये क्या है अपने आप में बहुत ज़्यादा रिएक्टिव धातु है। ठीक है, रिएक्टिविटी क्या है इनकी बहुत ज़्यादा है। तो ये मॉइस्चर जहाँ पर भी मिलता है या इनको पानी जहाँ पर भी मिलेगा तो उनसे क्या करता है, बहुत जल्दी क्या कर लेते हैं, कंबाइन कर लेते हैं। ठीक है, रिएक्ट हो जाते हैं और हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस करते हैं। तो हाइड्रोजन गैस क्या करता है, फायर करता है। Hence they catch fire it if kept in open. ठीक है, इनको अगर खुले में रख दिया जाए तो क्या कर देता है, आग पकड़ लेता है। तो therefore to prevent accidental fires and accidents sodium is stored in kerosene oil. ठीक है, तो इस क्या जो हमारे पास क्या है, इस तरह की जो घटना होगी उससे बचने के लिए क्या करते हैं हम, सोडियम और जो पोटेशियम है उनको कहाँ पर स्टोर किया जाता है, मिट्टी के तेल में। Right equation for the reaction iron with steam. Iron का सिंबल क्या होता है, एफ ई। स्टीम, स्टीम का अर्थ क्या होगा, वाटर। स्टीम है तो पानी का ही रूप है। ठीक है, गैसीय स्टेट में वाटर है। तो F E plus H two is equal to F E three O four plus H two. तो हाइड्रोजन गैस क्या होगी यहाँ पर बाहर निकलेगी। अगर हम लिक्विड वाटर लेंगे यानी ठंडा पानी लेंगे तो उसमें ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं होगी, देयर इज नो रिएक्शन। ठीक है, तो स्टीम प्रोवाइड करेंगे तो स्टीम के साथ ही क्या होगी, रिएक्शन पॉसिबल बनेगी। Calcium and potassium with water, balance कर लीजिएगा क्योंकि बैलेंस आपको हम पहले भी बता चुके हैं, अगर कोई क्वेश्चन बैलेंस नहीं होती है तो। Calcium and potassium with water, calcium plus water is equal to क्या बनेगा, कैल्शियम का हाइड्रोक्साइड सी ओ एच का whole twice plus H two, hydrogen gas क्या होगी यहाँ पर बाहर निकल जाएगी। वैसे ही potassium plus two H two is equal to क्या बनेगा, two Q H plus H two. तो ये क्या थे हमारे पास, कैल्शियम और पोटेशियम की क्या है reaction with water. Question number 3, samples of four friends, four metals A B C and D were taken and added to the following solution one by one. The results obtained have been tabulated as follows. ठीक है, तो चार क्या थे, मेटल एटम थे ए बी सी डी, चार में उनको रखा गया था, उनके सॉल्यूशन दिए गए थे। ठीक है, डिफरेंट मेटल के सॉल्यूशन दिए गए थे, उनको एक के बाद एक करके क्या क्या रिएक्शन कराई गई या उनके क्या क्या ऑब्जर्वेशन किया गया, तो निम्न टेबल में दी गई है। तो इन टेबलों में डिफरेंट रिएक्शन लिखी गई। तो इसके बेस पे use the table above the answer above to answer the following questions about metals A B C and D. ठीक है, तो आपको जो ऑब्जर्वेशन दिए गए हैं, ठीक है, चार ऑब्जर्वेशन, तो उसके बेस पे क्या करना आपको ए बी सी जो डी मेटल एटम है उनकी रिएक्टिविटी या फिर उनके जो डिफरेंट क्वेश्चन है उनको देना है। Iron sulphate, A metal atom है, ठीक है, iron sulphate.
चलो हम क्वेश्चन देखते हैं। Which is the most reactive metal, ठीक है, इनमें से कौन सा सबसे ज़्यादा रिएक्टिव मेटल है तो उसको करना है। तो B is the reactive, most reactive. देखो हम इसको डिस्कस करते हैं पहले। मेटल प्लस आयरन सल्फेट, देखो हमारे पास क्या हुआ, A plus iron sulphate, iron sulphate क्या हमारे पास F E S O four. Iron sulphate के साथ अगर हम रिएक्शन कराते हैं तो रिएक्शन क्या हो रही है, नहीं हो रही है, तो ये नो रिएक्शन का पार्ट है। तो इसका मतलब क्या होगा, ए की रिएक्टिविटी क्या होगी, इस सॉल्यूशन से क्या होगी, कम होगी। A is less reactive compare to this one, okay. दूसरा देखो, दूसरा क्या कह रहा है, बी प्लस बी अगर आयरन सल्फेट से रिएक्शन कर रहा है तो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो रही है। मैं देख आपको फिर समराइज करता हूँ, B plus iron sulphate, iron sulphate क्या हमारे पास F E S O four, तो हमारे पास क्या होगा, रिएक्शन पॉसिबल हो रही है, ठीक है। तो क्या बनेगा, बी का सल्फेट बन जाएगा और आयरन अलग हो जाएगा, ठीक है। तो ये रिएक्शन क्या हो रही है, पॉसिबल हो रही है, यानी रिएक्शन प्रोसीड हो रही है। तो इसका मतलब क्या हो गया, जो बी मेटल एटम है वो आयरन सल्फेट से क्या है, ज़्यादा रिएक्टिव है, ठीक है, ये इसका मीनिंग है। तीसरा स्टेटमेंट क्या है, C plus iron sulphate, C plus F E S O four, तो इसमें भी क्या हो रही है, नो रिएक्शन हो रही है। तो इसका मतलब क्या होगा, जो सी है वो आयरन सल्फेट से क्या है, लेस रिएक्टिव है। वैसे जो डी है, डी भी क्या है, आयरन सल्फेट से नो रिएक्शन है। तो इसका मतलब डी भी क्या होगा, आयरन सल्फेट की तुलना में क्या होगा, सबसे कम रिएक्टिव होगा। तो अब आपको जो ए बी सी डी जो डिफरेंट मेटल एटम दिए गए तो इनमें से रिएक्टिविटी सबसे ज़्यादा देखनी है। तो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव कौन सा होगा, जो डिस्प्लेसमेंट कर सकेगा, जो डिस्प्लेसमेंट कर रहा है तो वो क्या होगा, सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होगा, ठीक है। तो हमारे पास क्या होगा, तो इसमें से जो ए होगा, नहीं सॉरी जो बी होगा ये डिस्प्लेसमेंट कर रहा है, तो इसका मतलब बी क्या होगा, सबसे ज़्यादा रिएक्टिव हो जाएगा, ठीक है। तो इस ढंग से आपको क्या करना है, प्लेस करना है। अब देखो फिर क्या करना है, देखो दूसरे इसके साथ मैं बताता हूँ आपको। तो फिर क्या करेंगे, सेकंड स्टेप पे A plus copper sulphate C U S O four, A plus copper sulphate, तो ए क्या करेगा, कॉपर सल्फेट को डिस्प्लेस कर रहा है, तो इसका मतलब क्या हो गया, रिएक्शन आगे बढ़ रही है, ठीक है। तो ये क्या करेगा, ए का सल्फेट बना देगा, A S O A S O four plus C U अलग हो जाएगा, ठीक है, इस ढंग से। तो ये क्या होगा, इसमें रिएक्टिविटी मतलब ए क्या होगा, कॉपर सल्फेट को डिस्प्लेस कर रहा है तो कॉपर सल्फेट से ए ज़्यादा रिएक्टिव हो जाएगा, ठीक है। सी मतलब बी अगर कॉपर सल्फेट रिएक्शन, तो हमें कोई डेटा नहीं मिल रहा है, तो इसका मतलब ये रिएक्शन कर भी सकता है नहीं भी कर सकता है, तो हमारे पास डेटा नहीं है इसका। C plus copper sulphate, C तीसरी स्टेटमेंट को देखिएगा, सी प्लस कॉपर सल्फेट ये वाला, ठीक है, इसको देख रहे हैं हम, तो कॉपर सल्फेट से रिएक्शन करा रहे हैं C U S O four से, तो इसमें भी नो रिएक्शन, तो ये रिएक्शन नहीं कर पा रहा है, तो इसका मतलब जो सी है वो कॉपर सल्फेट से क्या है, लेस रिएक्टिव है। तो इस ढंग से आपको डिफरेंट ऑब्जर्वेशन क्या करना है, दिए गए हैं, तो उसकी बेस पर आपको रिएक्शन लिखना है, ठीक है। तो समझ गए होंगे, which is the most reactive metal, तो B is the most reactive metal, ठीक है। Question number second, what would you observe if B is added to a solution of copper sulphate.
बी को अगर कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन में मिला दिया जाए तो क्या होता है, तो देखो बी कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन में मिला दें, ठीक है, तो B plus copper sulphate solution, ठीक है, तो इसका मतलब क्या होगा, B plus C S O four is equal to displacement हो रहा है, ठीक है। Question number 3, arrange the metals A B C and D in the order of decreasing reactivity, ठीक है, जो डिफरेंट मेटल एटम है उनकी रिएक्टिविटी के हिसाब से क्या करना आपको राइट करना है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव क्या होगा, बी, उसके बाद ए, फिर सी और उसके बाद डी, ठीक है। तो ये क्या हमारे पास रिएक्टिविटी है, ठीक है। सबसे ज़्यादा क्या है, बी, तो सबसे ज़्यादा ये डिस्प्लेसमेंट कर दे रहा है यहाँ से, तो ये सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होगा। फिर कॉपर सल्फेट में ये डिस्प्लेसमेंट कर रहा है तो ये रिएक्टिव होगा। और उसके बाद क्या होगा हमारे पास, सी मेटल एटम इसको डिस्प्लेस कर रहा है, ठीक है, तो ये क्या होगा, तीसरे नंबर पर आ जाएगा। और चौथे का तो हमारे पास ऑब्जर्वेशन नहीं है, तो चौथे को हम वैसे अपने मन से अरेंज करेंगे इस ढंग से, ठीक है। Which gas is produced when dilute sulfuric acid, hydrochloric acid is added to reactive metal? Write the chemical equation reaction when iron react with dilute sulfuric acid. Hydrogen gas is evolve, ठीक है, मेटल एटम अगर एसिड से रिएक्शन करता है तो कौन सी गैस निकलती है, हाइड्रोजन गैस बाहर निकलती है। तो hydrogen gas is evolve when dilute HCl is added to reactive metal, ठीक है। इसको अगर हम रिएक्शन के रूप में लिखना चाहें, which gas is produced when dilute hydrochloric acid is added to reactive metal, ठीक है। जैसे हमारे पास क्या था, Fe को ही ले लेते हम, तो Fe plus HCl is equal to क्या बनेगा, ferric chloride, Fe ferrous chloride बनता है वैसे पहले, plus H two, ferric chloride बनता है सेकंड स्टेप पे, तो हम इसको देख रहे हैं। तो ये हाइड्रोजन गैस क्या होगी, रिलीज की जाएगी। तो पहले वाली जो रिएक्शन है ये वाला पार्ट इतना यहाँ तक, तो इसकी रिएक्शन ये है, कौन सी, Fe plus H C L equal to F E C L two plus H two, hydrogen gas बाहर निकल जाएगी। अब जो सेकंड स्टेप पूछ रहा है उसकी रिएक्शन यहाँ पर लिखी हुई है, write the chemical reaction when iron react with dilute H two S O four. तो iron plus H two S O four equal to क्या बनेगा, F E S O four plus H two. तो इस स्थिति में भी क्या होगी, हाइड्रोजन गैस रिलीज की जाएगी। Question 5, what do you observe when zinc is added to a solution of iron second sulphate, where the chemical reaction takes place. ठीक है, आंसर देखिएगा, zinc is more reactive than iron, therefore if zinc is added to a solution of iron second sulphate then it would displace iron from the solution. ठीक है, तो जिंक क्या है, आयरन सल्फेट से ज़्यादा रिएक्टिव है, तो जिंक क्या कर देगा, आयरन सल्फेट के सॉल्यूशन से आयरन को क्या कर देगा, डिस्प्लेस कर देगा और जिंक का सल्फेट बना देगा। ठीक है, तो हमारे पास रिएक्शन क्या हो जाएगी, Z N plus F E S O four is equal to क्या बनेगा, Z N S O four plus F E. NCERT page number 13, write the electron dot structure of sodium, oxygen and magnesium. आपको कहना है सोडियम, मैग्नीशियम और ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाने हैं। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन क्या है, shows the formation of N A two और M G of the transfer of electron. तीसरा क्वेश्चन क्या है, what are the ions present in the this compound. चलो हम sodium electron dot structure of sodium, sodium को लेते हैं सबसे पहले, सोडियम एन ए, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है, 2 8 1, इसके क्या इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है। आउटर मोस्ट शेल से इलेक्ट्रॉन त्याग दिया जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन को हम त्याग देंगे तो कॉन्फ़िगरेशन क्या बन जाएगा, N A two eight, तो ये इसका कॉन्फ़िगरेशन होगा, ठीक है। इलेक्ट्रॉन डोनेट किया तो इस पर कैसा चार्ज आएगा, प्लस चार्ज। तो ये क्या होगा, सोडियम का इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर अगर हम लिखना चाहें तो सोडियम पे कितना चार्ज है, प्लस एक इलेक्ट्रॉन, आउटरमोस्ट शेल पे कितने इलेक्ट्रॉन है, एक, तो इसको सोडियम डॉट कर दिया, ये सोडियम का इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर हो जाएगा। वैसे अगर हम मैग्नीशियम के लिखना चाहें तो एम जी कॉन्फ़िगरेशन क्या है, दो आठ दो, आउटरमोस्ट शेल से इलेक्ट्रॉन निकालेगा तो एम जी कितना positive charge, two positive charge, ठीक है। कॉन्फ़िगरेशन क्या बन जाएगा, दो आठ बन जाएगा। अब इसको भी अगर हम इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर लिखना चाहें तो इसको कैसे लिखेंगे हम, एम जी, आउटरमोस्ट शेल पे कितने इलेक्ट्रॉन थे, दो इलेक्ट्रॉन, तो हमने दो इलेक्ट्रॉन रिप्रेजेंट कर दिए। या डॉट से दिखाना चाहे, डॉट लिखना है तो डॉट दिखा दो, एक डॉट दो डॉट, ठीक है। तो इस ढंग से हम इसको इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर दिखाएंगे मैग्नीशियम का। ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन के आउटरमोस्ट शेल पे कितने, ऑक्सीजन का इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, दो छः, एटॉमिक नंबर आठ होता है, तो दो छः इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन है, ठीक है। अब देखो इसका आउटरमोस्ट शेल पे कितने इलेक्ट्रॉन है, छह इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करने वाला हम अभी दिखाएंगे, ठीक है, क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है तो ओ इस पे कितना छह इलेक्ट्रॉन दिखाएंगे, one two three four five six, तो छह इलेक्ट्रॉन हम इसके आउटरमोस्ट शेल पे दिखाएंगे। दो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेंगे तो आठ हो जाएंगे इस ढंग से। इसको हम अभी बाद में डिस्कस करेंगे। तो ऑक्सीजन का इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, ओ वन, एक इलेक्ट्रॉन, दूसरा इलेक्ट्रॉन, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, तो ये ऑक्सीजन का इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर हो जाएगा, ठीक है। तो इस ढंग से हमने सोडियम, मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम का इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर दिखाया, तो ये यहाँ पर आ जाएगा, जो भी आपने दिखाया वहां पर लिखेंगे। So the formation of N A two O and M G O by the transfer of electron. अब एन ए टू ओ कैसे बना तो उसको आपको रिप्रेजेंट करना है। देखो एन ए सोडियम कितना इलेक्ट्रॉन था, एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा, दूसरा सोडियम ले लिया हमने एन ए, तो इसमें कितना इलेक्ट्रॉन दिखा दिया हमने, एक इलेक्ट्रॉन, ठीक है। प्लस ऑक्सीजन, ऑक्सीजन में कितने इलेक्ट्रॉन है, one two three four five six, छह इलेक्ट्रॉन है ऑक्सीजन का, इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर यही है। अब एक इलेक्ट्रॉन ये ट्रांसफर करेगा यहाँ से यहाँ, ठीक है, तो सातवां इलेक्ट्रॉन ये हो जाएगा ऑक्सीजन का। ये इलेक्ट्रॉन भी यहाँ से ट्रांसफर किया जाएगा ऑक्सीजन के लिए, तो ये क्या हो जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आ जाएगा, तो ये हो जाएगा डॉट स्ट्रक्चर, ठीक है। सोडियम आउटरमोस्ट शेल पे एक इलेक्ट्रॉन था, ठीक है, उसने डोनेट किया ऑक्सीजन के पास, ये दिखा दिया हमने तीर से। दूसरा ये सोडियम ने भी एक इलेक्ट्रॉन डॉट करेंगे तो ये वाला बन जाएगा, ठीक है, ये यहाँ पर आ जाएगा। अब इसके बाद हम आगे वाले स्टेप हम दिखाते हैं फिर। जब ये बन गया तो सोडियम ने क्या किया, इलेक्ट्रॉन को त्यागा, तो Na पे कैसा चार्ज आएगा, पॉजिटिव चार्ज। दूसरे सोडियम ने भी इलेक्ट्रॉन को त्यागा तो Na पे कैसा चार्ज आएगा, पॉजिटिव चार्ज। ऑक्सीजन ने क्या किए, दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण किए, ऑक्सीजन ने क्या किया, दो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट किया, ये वाले दो इलेक्ट्रॉन इसने एक्सेप्ट किया, तो दो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट किया तो इस पे कैसा चार्ज आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज। कितने इलेक्ट्रॉन, टू इलेक्ट्रॉन, तो टू नेगेटिव, ठीक है। इस सोडियम में क्या होगा, पॉजिटिव, और इस सोडियम पे भी क्या है, पॉजिटिव। अगर हम जिसको फॉर्मूले के फॉर्म में लिखते हैं, इसके बाद लास्ट स्टेप इसको इस ढंग से लिखेंगे। अगर हम इसको फॉर्मूले के रूप में लिखते हैं तो इसको इस ढंग से लिखा जाता है एन ए टू ओ, ठीक है, एन ए प्लस ठीक है, एन ए कर दिया, इसको प्लस को हटा दो आप, प्लस चार्ज को हम रिमूव कर देते हैं, तो एन ए टू, तो ये क्या बनता है, सोडियम का ऑक्साइड बनता है। तो इस ढंग से इलेक्ट्रॉन डॉट स्टार इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर किया जाता है। मैग्नीशियम ऑक्साइड को देखते हैं हम, मैग्नीशियम के आउटर मोस्ट शेल पे दो इलेक्ट्रॉन है एक्स्ट्रा, डॉट स्ट्रक्चर है तो डॉट दिखा दीजिएगा, क्रॉस भी दिखा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, ऑक्सीजन के कितने अच्छे इलेक्ट्रॉन, मैग्नीशियम के आउटर मोस्ट शेल पे टू इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है, तो ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से ट्रांसफर यहाँ किया गया और वैसे ये इलेक्ट्रॉन को हम यहाँ से इधर ट्रांसफर करेंगे, तो क्या बन जाएगा स्ट्रक्चर। इसके बाद हम ऊपर को बना रहे हैं यहाँ पर, तो एम जी कितने इलेक्ट्रॉन त्यागे, दो इलेक्ट्रॉन, तो टू पॉजिटिव। ऑक्सीजन ने कितने इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट किए, दो इलेक्ट्रॉन, ये दो इलेक्ट्रॉन इसने एक्सेप्ट किए, ठीक है, तो टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो गए, आठ इलेक्ट्रॉन, टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो गए, आठ। तो हमारे पास इस ढंग से बनेगा, एम जी पे कितना चार्ज है, two negative charge, sorry M G पर टू पॉजिटिव चार्ज और ऑक्सीजन पर टू नेगेटिव चार्ज। तो इस ढंग से क्या होगा, हमारे पास स्पीसीज बनेगी। तो सोडियम मैग्नीशियम पर टू पॉजिटिव चार्ज और ऑक्सीजन पर टू नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है, तो M G two positive O two negative, तो चार्ज क्या होगा, कैंसिल, तो हमारे पास फॉर्मूला क्या बन जाएगा, एम जी ओ। तो इस ढंग से क्या होगा, हमारे पास मैग्नीशियम का ऑक्साइड फॉर्म किया जाता है, ठीक है। What are the ions present in this compound, इस कंपाउंड इन कंपाउंड में जो डिफरेंट कंपाउंड बनाए हमें उन्हें कौन कौन से आयन है। तो यहाँ पर देखो एन ए टू ओ, तो एन ए टू में कौन कौन से आयन है, एक सोडियम आयन है, एक सोडियम आयन है, दूसरा क्या है, ऑक्सीजन आयन, तो एन ए पॉजिटिव और ऑक्सीजन टू नेगेटिव है, ठीक है, तो दो आयन तो ये हो गए। और M G O, M G O में भी मैग्नीशियम आयन है और ऑक्सीजन आयन है, तो हम क्या लिखेंगे, एम जी टू पॉजिटिव और ऑक्सीजन टू नेगेटिव, तो ये क्या होगा हमारे पास, पॉजिटिव होगा। तो इसमें टोटल अगर हम आयन की बात करें तो तीन आयन बनेंगे, एक सोडियम आयन मिलेगा हमें एन ए पॉजिटिव, एक मैग्नीशियम आयन बनेगा एम जी टू पॉजिटिव और एक क्या मिलेगा, ऑक्सीजन आयन टू नेगेटिव, ठीक है। तो तीन स्पीसीज क्या है इसमें प्रेजेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। Why do ionic compounds have high melting point, ionic जो कंपाउंड है उनका मेल्टिंग पॉइंट गलनांक उच्च क्यों है, तो आपसे पूछा गया है। The strong force of attraction between oppositely charged ions means that ionic compounds have high melting and boiling point. जो दो अपोजिट चार्ज है, जैसे हमारे पास Na positive है और Cl negative है, ठीक है, NaCl ionic compound है, तो इस सोडियम पे क्या है पॉजिटिव चार्ज, इस क्लोराइड पे क्या है नेगेटिव चार्ज। तो पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज क्या है अपने आप में एक दूसरे को क्या होता है बहुत स्ट्रांगली क्या कर देते हैं, अट्रैक्ट करते हैं, एक दूसरे को बहुत स्ट्रॉन्ग बॉन्ड से क्या करते हैं, स्ट्रॉन्ग फोर्स से क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं, जिसकी बेस पे इनका जो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट है वो क्या हो जाता है, बहुत उच्च हो जाता है। When dissolve in water ionic compounds form a solution in which can be move, ठीक है, अगर हम इसको पानी में घोलते हैं तो इसके जो आयन्स है वो क्या हो जाते हैं, डिजोल्व हो जाते हैं। This means that this solution can conduct electricity, इससे क्या होता है, इनमें विद्युत धारा आसानी से बहने लग जाती है। NCERT page number 17, define the following terms. पहला है मिनरल और गैंग। मिनरल, ठीक है, most of the elements occur in the nature as in combined state as mineral, ठीक है, प्रकृति में जो पदार्थ कंबाइंड, ठीक है, एक दूसरे एलिमेंट के साथ क्या होता है, कंबाइंड स्टेट में पाए जाते हैं, उन्हें क्या बोलते हैं, मिनरल्स बोलते हैं। जैसे हमारे पास सोडियम है, मैग्नीशियम है, ऑक्सीजन है, क्लोरीन है, सल्फर है, फॉस्फोरस है, ठीक है। तो जो धातु क्या होंगे एक दूसरे से अगर कंबाइंड स्टेट में पॉसिबल हो रहे हैं तो इसे क्या बोलेंगे, मिनरल बोलेंगे। The chemical composition of mineral is fixed. इसमें जो केमिकल कंपोजिशन होगा, रासायनिक रूप से जो संगठन होगा, ठीक है, उनका जो अनुपात होगा वो क्या होगा, फिक्स्ड होगा। अब और देखिएगा, अयस्क, मिनरल को खनिज बोलते हैं हम, और को अयस्क बोलते हैं। Mineral from which metal can be extracted profitably are known as ores, ठीक है, यानी वो मिनरल, ठीक है, जिससे हम प्रॉफिटेबली और कन्वेंशनली, दो वर्ड आते हैं इसमें, एक ही लिखा हुआ है, प्रॉफिटेबली एंड कन्वेंशनली, जिससे हम धातु को आसानी से क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं या एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, उसे क्या बोलते हैं हम, ओर कह देते हैं। यानी मिनरल, उस मिनरल से एक पर्टिकुलर धातु को, मेटल को एक्सट्रैक्ट आसानी से किया जा सकेगा तो वो उस मेटल का ओर कहलाएगा, ठीक है। Gangue, the impurity sand, silt, soil, gravel present in the ore are called gangue, ठीक है। यानी इम्प्योरिटीज जो किसमें, जो मिनरल होगा उसमें जो पाई जाती है इम्प्योरिटीज, तो उसे क्या बोलते हैं हम, गैंग बोलते हैं, ठीक है। जैसे हमारे पास <clears throat> कोई भी मेटल एटम है, ओर है, उस ओर में किसी अन्य धातु की इम्प्योरिटीज होंगी तो क्या होगा, गैंग कहलाएगा। जैसे हमारे पास C U F E, C U F E S two, iron pyrite है, तो ये कॉपर का अयस्क है, ठीक है, इससे कॉपर हम एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो आयरन होगा और जो सल्फर होगा तो ये क्या होगा, गैंग के रूप में इसमें प्रेजेंट होगा। या अनवांटेड इम्प्योरिटीज या कोई दूसरे पदार्थ की मेटल की भी क्या हो सकती है, उसमें इम्प्योरिटीज हो सकती है। एक मेटल एटम में अगर दूसरा मेटल एटम है तो वो भी इम्प्योरिटीज कहलाता है। Question number two, name two metals which are found in nature in the free state, ठीक है, प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाए जाने वाले दो धातुओं के क्या करना है आपको, नाम लिखने हैं। The metal at the bottom of the reactivity series are mostly found in the free state. जो रिएक्टिविटी सीरीज है उस रिएक्टिविटी सीरीज में सबसे नीचे रिएक्टिविटी सीरीज है, तो यहाँ पर जो मेटल एटम पाए जाएँगे तो उसे क्या बोलते हैं हम, लेस रिएक्टिव मेटल एटम बोलते हैं। तो नेचर में वो फ्री अवस्था में या मुक्त अवस्था में रह सकते हैं, जैसे सिल्वर हो गया, गोल्ड हो गया और प्लेटिनम हो गया। ए you silver हो गया, ए बी किसका फॉर्मूला है, गोल्ड का, ठीक है, ए जी किसका है, सिल्वर का, और पी टी किसका है, प्लेटिनम, ठीक है। तो ये क्या हमारे पास एग्जाम्पल है। Question number three, what chemical process is used for obtaining a metal from its oxide. Metal का जो ऑक्साइड है उससे मेटल एटम को प्राप्त करना है तो कौन कौन से स्टेप फॉलो किया जाता है, तो वो आपसे पूछा गया है। The chemical process used for obtaining a metal from its oxide is reduction, ठीक है, मेटल का ऑक्साइड है उससे मेटल एटम को प्राप्त करना है तो उसमें क्या करते हैं हम, रिडक्शन की प्रोसेस करते हैं।
अपचयन बोलते हैं रिडक्शन को हिंदी में। In this process metal oxides are reduced by using suitable reducing agents such as carbon और by highly reactive metal to displace the metal from their oxides. ठीक है, इस प्रक्रिया में जो मेटल ऑक्साइड होगा उसको हम किसके साथ कोई सुटेबल रिड्यूसिंग एजेंट यूज करते हैं, जिससे क्या करेगा वो उस मेटल एटम से अलग हो जाएगा, मतलब ऑक्साइड से मेटल एटम क्या होगा अलग हो जाएगा, और जो एलिमेंट हम वहां पर लेंगे वो उसका ऑक्साइड बना देगा। ठीक है, या फिर बहुत ज़्यादा रिएक्टिव मेटल एटम होगा तो उसका भी हम यूज करते हैं। तो यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं। For example zinc oxide is reduced to metallic zinc by heating with carbon. ठीक है, तो Z N O plus C equal to क्या बनेगा, Z N plus C O. तो कार्बन क्या हो जाएगा यहाँ पर रिड्यूसिंग एजेंट हो जाएगा। कार्बन क्या हो जाएगा यहाँ पर रिड्यूसिंग एजेंट। वैसे हमारे पास है M N O two plus A L equal to M N plus A L two O three plus heat. ठीक है, तो वैसे ये भी है हमारे पास, जैसे C R plus A L two O three, ये भी हमारे पास रिएक्शन होती है। तो हमारे पास क्या बनेगा C R two O three plus A L. ठीक है, तो इस ढंग से क्या होगा हमारे पास डिफरेंट जो मेटल एटम होंगे उनको हम अलग कर सकते हैं। मैग्नीशियम का भी यूज कर सकते हैं, एल्यूमिनियम का यूज करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है metal oxides of zinc, magnesium and copper were heated with the following metals. ठीक है, मेटल ऑक्साइड है जिसको हम निम्न मेटल एटम के साथ क्या कर रहे हैं, हीट कर रहे हैं। In which cases will you find displacement reaction taking place. तो इनमें से आप कौन सी रिएक्शन डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होगी तो आपको क्या करना है, आइडेंटिफाई करना है। तो आपको रिएक्टिविटी सीरीज याद होनी चाहिए। रिएक्टिविटी सीरीज में जिसकी रिएक्टिविटी सबसे ज़्यादा होगी वो दूसरे मेटल एटम को क्या करेगा, उसके सॉल्यूशन से आसानी से डिस्प्लेस कर सकता है। तो metal zinc oxide, magnesium oxide, copper oxide, तो ये आपको दिया हुआ है। जिंक, ठीक है, तो नो रिएक्शन, मैग्नीशियम के साथ क्या करेगा, मैग्नीशियम डिस्प्लेस कर देगा। जिंक, जिंक को तो डिस्प्लेस करेगा नहीं क्योंकि वो तो उसी का है, तो मैग्नीशियम क्या करेगा, उसको डिस्प्लेस कर देगा। इसका मतलब क्या हो गया, जिंक से मैग्नीशियम क्या है, ज़्यादा रिएक्टिव है। ठीक है, कॉपर, कॉपर में नो रिएक्शन दिखा रहा है, तो इसका मतलब क्या होगा, कॉपर जिंक ऑक्साइड से क्या होगा, कम होगा। देखो हमारे पास क्या था, zinc oxide Z N O plus Z N, तो इसमें तो कोई रिएक्शन होगी नहीं, तो ये पहला वाला हो गया क्योंकि जिंक ही है वो वाला पार्ट भी। दूसरे में zinc oxide plus magnesium M G, तो इसकी प्रोडक्ट क्या बन जाएगा, M G O plus Z N, तो इसने क्या कर दिया, इसको डिस्प्लेस कर दिया। ठीक है, तो मैग्नीशियम क्या होगा, ज़्यादा रिएक्टिव हो जाएगा। वैसे अगला क्या हमारे पास, जिंक ऑक्साइड को अगर हम कॉपर से रिएक्शन कराएं तो Z N O plus C U, no reaction, तो इसका मतलब क्या होगा, कॉपर लेस रिएक्टिव है किससे, जिंक से। ठीक है, तो इस ढंग से आपको ये ऑब्जर्वेशन लिखने हैं। मैग्नीशियम ऑक्साइड के साथ no reaction, no reaction, no reaction, तो मैग्नीशियम क्या होगा, ऑक्साइड क्या यहाँ पर स्टेबल होगा। कॉपर ऑक्साइड के साथ डिस्प्लेसमेंट, तो कॉपर ऑक्साइड को जिंक भी डिस्प्लेस कर देता है, मैग्नीशियम भी डिस्प्लेस कर देगा, और कॉपर के साथ तो नो रिएक्शन वाला पार्ट पॉसिबल हो जाएगा। तो ये क्या था हमारे पास यहाँ पर आंसर था। Question number two, which metal do not corrode easily, कौन सा मेटल एटम है जो आसानी से कोरोइड, ठीक है, संक्षारित नहीं होता है। More reactive metal is more likely to be corrode, यानी जो धातु बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होगा तो आसानी से क्या हो जाएगा, कोरोड हो जाएगा।
Therefore less reactive metals are less likely to be corroded, यानी जिसकी रिएक्टिविटी क्या होगी, कम होगी, जिसकी क्रियाशीलता कम है वो धातु कम रिएक्टिव होगा। This is why gold plating provides high resistance corrosion. ठीक है, तो गोल्ड प्लेटिंग जो की जाएगी, जैसे हम कुछ मेटल एटम के नाम लिखें तो गोल्ड हो गया ए यू, सिल्वर हो गया ए जी, प्लेटिनम हो गया पी टी, तो ये मेटल एटम क्या होते हैं, थोड़ा सा लेस रिएक्टिव होते हैं। ठीक है, तो इन्हीं मेटल एटम की कोरोडिंग की जाती है, प्लेटिंग की जाती है। व्हाट आर अलॉय, ठीक है, मिश्र धातु क्या होती है तो उसके बारे में लिखना है। Alloys are homogeneous mixture of two or more elements. ठीक है, अलॉय क्या अपने आप में दो या दो से अधिक धातुओं का समांगी मिश्रण है, याद रखिएगा समांगी मिश्रण कह रहे हैं हम। The elements could be two metals और अ टू और a metal and a non metal. जो इसमें दो धातु हो सकते हैं वो धातु भी हो सकते हैं और अधातु भी हो सकती है। An alloy is formed by first melting the metal and then dissolving the other element in it. पहले किया गया था जब अलॉय बनाई जाती है तो एक मेटल एटम को पिघला दिया जाता है, गर्म किया जाता है, तब जाके उसमें दूसरे मेटल एटम को मिला दिया जाता है। For example steel is an alloy of iron and carbon. Steel किसकी अलॉय है? आयरन और कार्बन की अलॉय है, मिश्र धातु है। वैसे आपने अल, कुछ और मिश्र धातु के नाम बताएं तो ठीक है, तो जैसे हमारे पास क्या है, जर्मन सिल्वर है, ठीक है, ब्रास है, और कांसा तांबा जो बोलते हैं उसको, ठीक है, स्टील हो गया, पीतल हो गया, तो ये क्या है, सब क्या है, मिश्र धातु है। थैंक यू. वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।